बिहार विधानसभा चुनाव 2020 का दूसरा चरण के लिए आज वोटिंग डाली जा रही है। बिहार के 17 जिलों में चौरानवे सीटों पर आज वोट डाले जा रहे हैं, यानी दूसरा चरण। अब तीसरा चरण यानी लास्ट चरण रह गया है। 243 सीटों पर चुनाव आयोग ने ऐलान करा था कि तीन चरणों के अंदर बिहार के अंदर चुनाव होंगे। पहला चरण 28 अक्टूबर को हो चुका है, दूसरा चरण 3 नवंबर को यानी आज हो रहा है, वहीं तीसरा चरण यानी लास्ट चरण 7 नवंबर को होगा और 10 नवंबर को नतीजे आ जाएंगे कि किस पार्टी को कितनी सीटें मिल रही हैं और किसकी बनने जा रही है सरकार। पर दोस्तों इन नतीजों से पहले बिहार के मैं आपके लिए एक ओपिनियन पोल लेकर आया हूं बिहार के दूसरे चरण का, यानी चौरानवे सीटों पर कौन सी पार्टी को कितनी सीटें मिल सकती हैं जो आज वोट डाले जा रहे हैं उन सीटों पर। उससे पहले मेरी आपसे रिक्वेस्ट है, यानी ओपिनियन पोल बताने से पहले मैं आपसे कहना चाहूंगा अगर आप भी चाहते हैं देश में ईवीएम को खत्म कर देना चाहिए और बैलेट पेपर से चुनाव होने चाहिए तो आप इस वीडियो को प्लीज जरूर लाइक कर दिए। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब और बेल आइकन को दबा दिए ताकि मैं जब भी नई वीडियो लेकर आऊंगा दोस्तों आपको पता चल जाएगा। दोस्तों जैसे कि आप जानते हैं 10 से 15 दिन पहले तेजस्वी यादव की जो लहर है वो एकदम से तेजी से बढ़ी है और उनकी रैलियों में भीड़ है वो बहुत ज्यादा जुट रही है। वो कम से कम 15, 16, 17 रैलियां एक दिन में कर रहे हैं। कभी 12 रैलियां करते हैं, कभी 14, कभी 16 और कल तो उन्होंने रिकॉर्ड तोड़ रैलियां करी हैं। नहीं, जब चुनाव प्रचार खत्म हुआ दूसरे चरण के लिए 17 रैलियां उन्होंने करी है, एक रिकॉर्ड बनाया है एक दिन के अंदर। तो दोस्तों रैलियों में उनके भीड़ तो आ रही है पर उन वो भीड़ वोट में तब्दील होगी ये तो 10 तारीख को ही पता चलेगा। पर मैं आपके लिए चौरानवे सीटों का ओपिनियन पोल लेकर आया हूं, ओपिनियन पोल आपके सामने रखता हूं। दोस्तों ये मेरा ओपिनियन पोल नहीं है, जमीनी स्तर पर एक पुरानी एजेंसियों नहीं है इस पर जमीनी स्तर पर जाकर उन चौरानवे सीटों पर ओपिनियन पोल क्या ओपिनियन पोल में निकल कर आ रहा है कि एनडीए गठबंधन को यानी भारतीय जनता पार्टी और जेडीयू का जो गठबंधन है, जो एनडीए गठबंधन है, उसको 29 सीटें मिल सकती हैं। वहीं यूपीए गठबंधन को दोस्तों 45 सीटें मिल सकती हैं। वहीं अदर पार्टी जिसमें एआईएमआईएम है, एलजेपी है और जो छोटी छोटी पार्टियां हैं उनको 20 सीटें मिल सकती हैं। यानी यूपीए गठबंधन जो है वो सबसे बड़ा गठबंधन हो सकता है इस वोटिंग में। जो दूसरा चरण हो रहा है उसको 45 सीटें मिल सकती हैं और वहीं 29 सीटें एनडीए को मिल सकती हैं और वहीं दोस्तों अदर पार्टियों को 20 सीटें मिल सकती हैं। चलिए दोस्तों आपकी प्रतिक्रिया इस पर आप नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। इस वीडियो को ज्यादा से शेयर करिएगा, लाइक जरूर करिएगा। चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब और बेल आइकन को दबा दीजिएगा ताकि मैं जब भी नई वीडियो लेकर आऊंगा दोस्तों आपको पता चल जाएगा। चलिए इस वीडियो में इतना ही।